तिलोत्तमा की रत्नमाला, मॉरिशस की लोकथा। ये कहानी उस समय की है जब धरती पर मानव की सृष्टि नहीं हुई थी। एक बार इंद्र सभा में अप्सराओं की नृत्य प्रतियोगिता रखी गई थी। वहां लोक लोकांतर के सभी चक्रवर्ती राजा भी उपस्थित थे। सभी अप्सराओं में तिलोत्तमा को नृत्य की विजेता घोषित किया गया। पुरस्कार में उसे विश्व का सर्वोत्तम रत्नमाला प्राप्त हुआ। साथ में ब्रह्मांड यात्रा के लिए अनुज्ञा पत्र भी मिला। गले में रत्नमाला डाल लोक लोकांतर की सैर करते हुए वह पृथ्वीलोक पहुंची। पृथ्वीलोक की सुंदरता उसे इतना आकर्षित किया कि तिलोत्तमा अपनी आंखें बंद कर पृथ्वी की ओर बढ़ने लगी। आंखें खोलने पर उसे एक अद्भुत दृश्य देखने को मिला। वहां मानव के बदले एक विशाल और विकराल पशु दिखाई दिया जिसे आजकल हम डायनासोर कहते हैं। वह पशु धरती पर, पानी में और आकाश में भी विचरण करता था। यदि उस समय मानव जन्म हुआ होता तो इन भीमकाय जीवों के बीच कुचल और मसल जाते। तिलोत्तमा इनसे बचने के लिए अपना शरीर बढ़ाकर अफ्रीका के पूर्वी तट पर पहुंची। उसके शरीर के भार से महाद्वीप का एक टुकड़ा जो उसके चप्पल में फंस गई थी, समुद्र में काफी दूर तक चला गया। आज वह टुकड़ा मडागास्कर के नाम से जाना जाता है। उसकी रत्नमाला टूटकर बिखर गई। निचले भाग का सबसे सुंदर टुकड़ा मॉरिशस बन गया जो हिंद महासागर में अपने आलोक से तारे की तरह चमकता है। अपनी जीत की निशानी को खोकर तिलोत्तमा को बड़ा पछतावा हुआ। उसका विलाप हम क्षुद्र प्राणियों को बहुत महंगा पड़ता है। उसके क्रंदन से सभी जीव जंतु, पेड़ पौधे संतप्त हो जाते हैं और उसका परिणाम दुखदायी होता है।